जिलास पताल में भीशड गर्मी से मरीजों की संख्या में पढ़ोतरी हुई है जिसके संबंद में डॉक्टर वी के सुमन ने बताया कि जनपद में भीशड गर्मी पढ़ रही है और टेंपरेचर 43 डिग्री होने जा रहा है जिससे काफी मरीज बिमार होकर आ रहे हैं उनका इलाज किया जा रहा है यदि आविशक्ता पढ़ रही है तो भरती भी किया जा रहा है इसलिए आविशक्ता ना हो तो घर से बाहर ना निकले और खुब पानी पिए और छाते का प्रियोग करें और बाहर निकलते समय सर ढखक कर बाहर निकलें उन्होंने बताया कि बाहर की वस्तों का सेवं ना करें क्योंकि इससे डाएरिया भी हो सकता है इस मौसम में बहुत से लोग घर पहुचते ही ठ crouch कोल्डरिंग का सेवं कर लेते हैं जिससे तबियत खराब हो जा रही है और वही लोग अस्पताल आ रहे हैं जिनका इलाज किया जा रहा है इस संबंद में गुरखपुर्णी उस से बात करते हुए जिलास पताल की डॉक्टर वी के सुमन डॉक्टर राजिस कुमार ने कहा इस सुती कपड़ों से ढखके रखिए पानी कूप पीकर निकलिए चादे का प्रयोग करिए बाहर निकलते हैं तो कहीं के खुली वी चीजें या जहां ताथ तक जो पानी मत लीजे क्योंकि उसको पीने से जाइरिया भी हो सकता है आप में इंफेक्शन हो सकता है और खुली कर लेते हैं जिससे परहज करना चाहिए इसको नहीं लेना चाहिए इसको लेने से गले में बोडी के टेंपरिचर ज्यादा है आप ठंडा तुरत लेते हैं गले में इंफेक्शन होती है खांसी जुकां बोगार को लेकर के इस तरह के भी मरियों की संख्या बढ़ी है और मर जा रहा है इन मरीयों का हम लोग विद्वत जांच कराते हैं विलाज करते हैं घर पर अराम करने के लिए अगर नहीं ज्यादा दिकत होती तुमको एड़मिट करके विलाज करके अब तब घर पर भेज़ने मैं डॉक्टर वीके सुवन सेनियर कर्शेंट फिजिशन जिलाज ताल को रखते हैं तापमान काफी ऊपर चल ला है ब्यालीश तैन्तालिश के बीच में पहुंच जा रहा है जिसके वज़ज़ से कि यहाइड्रेशन के मरीज हिस्ट्रों के भी पेसेंट आ रहे हैं और पीट दर्द उल्टी के भी मरीजों की संथा बढ़ गए है बचाओ के लिए है कि जब भी घर से बाहर निकलें पानी पी करके निकलें यदि संबह होए तो साथ में पानी रखें और छाते का प्रयोग करें और पूरे बदन को ढखके रखें यदि दूरे कहीं जा रहे हैं तो मुका मिले तो छाए में कहीं कड्या करें के और को सीतल करें लेकिन अनावस्य तुट तर से दर से बाहर ना निकले कि इसमें पूरा ताप्मान टेज चलना है में में को एकसे बहुतने की मरु Simmons करा है ताजा भोजण जो मिले गर का और आख हैं बाहर का भोजण ना करें बाहर का भोजण करने से अक्सर देखा जा रहा है कि मरीजों को पेट दर्द उर्टी की सिकायत हो जा रही है कि तापमान बढ़ने के वज़े से खाना की अमलता बढ़ जाती है जो बना हुआ खाना है वो बिशाख हो जाता है उसका पूना यह दिया आप सेवन करते हैं तो वही खाना आपके के लिए खुछ पाजनी का भी कारण बन सकता है तो यही सुझाव है कि पासी भोजन ना करें और दुकान में जो अगल बगल में ठेला या जो लगा कर रखते हैं उसका तो खाना बिल्कुल ही न खाना क्योंकि वह खाना जो है फुले में राता है तापमान के वज़े से वह फर्मेंटेशन हो जाता है खाने में जिसके वज़े से खाने के बाद से आपको परशानी हो के सामना करना पड़ता है मैं नाम ड़क्तर राजिस कुमार है मैं फिजीशन फिलर फिक्साले गूर रख